Hello everyone, I welcome you back to the channel. आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ palak kadhi की recipe. ये बहुत ही न्यूट्रिशनली रिच और टेस्ट वाइज भी बहुत टेस्टी रेसिपी है और बहुत ही झटपट बनके तैयार हो जाती है। एक क्रीमी आउटकम आपको मिलेगा और इसके लिए पकौड़े बनाने की भी ज़रूरत नहीं है। तो सबसे पहले हमने ले लिया है 200 ग्राम पालक, जिसे मैंने बारीक चॉप कर लिया है। और अब हम लेंगे इसके लिए खट्टी छाछ और दही। अगर आपने छाछ मंगा के रखी है, गर्मी है तो छः घंटे तक उसे बाहर रखिए, सर्दी है तो पूरे एक दिन बाहर रखिए। उसके साथ साथ छाछ के साथ मैंने एक बड़ा चम्मच दही लिया था और अब मैं डेढ़ चम्मच बड़ा इसमें बेसन डालूंगी। अगर आप बेसन का रेशो चेंज करेंगे ना तो कढ़ी जो है वो इतनी क्रीमी नहीं बनेगी। अगर आप कम बेसन डालेंगे तो पानी पानी जैसी बनेगी और अगर इससे ज़्यादा डालेंगे तो बेसन का ही फ्लेवर ओवर पावर कर जाएगा और आपको एक क्रीमीनेस नहीं मिलेगी। उसके साथ मैंने हल्दी डाल ली है। अब हल्के हाथ से मैं इसे मिक्स कर लूँगी। इसे मिक्स करने के बाद मैं अब ना इस पूरे मिक्सचर को एक मिक्सर ग्राइंडर जार में डाल लूँगी। इसे वहाँ पे मिक्स करेंगे। यही इनकी सीक्रेट टिप है मेरी मदर इन लॉ की। ऐसा करने से ना कढ़ी बहुत क्रीमी बनती है, आपस में बेसन दही छाछ सब बढ़िया से मिल जाते हैं। अगर मिक्सी नहीं है तो आप हैंड ब्लेंडर का यूज़ कर सकते हो या पावर फ्री हैंड ब्लेंडर्स जो आजकल चल रहे हैं, विस्क से भी हम ये काम कर सकते हैं। तो ये हमने हमारा मिक्सर ग्राइंडर जार में इसे कर लिया है। और अब क्या करेंगे, अब उनकी दूसरी टिप, जब हम इसको यूज़ करेंगे ना उससे पहले हम इसको छान लेंगे। एक जो सूप स्ट्रेनर जैसी छलनी होती है उससे हम इस मिक्सचर को छान लेंगे। उससे क्या होती है ना, दही बेसन या छाछ की जो भी फुटक होती है ना वो इस छलनी में आ जाती है और जो नीचे हमें मिलता है उसकी वजह से हमारी जो कढ़ी है ना वो बहुत ही क्रीमी बनती है। अब इसमें जितना मैंने दही बेसन छाछ का लिया था उतना ही मैं इसमें पानी डालूंगी, क्योंकि पानी हमें ज़्यादा डालना पड़ता है। कढ़ी का मतलब ही कढ़ी है, कढ़ी का मतलब होता है उसे कढ़ाई में कढ़ना है काफ़ी देर। अब हमने एक बड़ी सी कढ़ाई ले ली है स्टील की, उसमें मैंने हल्का सा मस्टर्ड ऑयल डाला है और उसके बाद मैंने इसमें मेथी दाना डाला है। मेथी दाना डालने से कढ़ी की डाइजेस्टेबिलिटी इम्प्रूव हो जाती है और ये गैस नहीं बनाती है। और अब इसमें हमने जो धुला हुआ पालक लिया था वो डाल दिया है। तीन से चार मिनट बस हमें पालक को पकाना है कि बस वो अपना थोड़ा सा रॉ फ्लेवर छोड़ दे। जैसे ही तीन से चार मिनट वो अपना पानी छोड़ देगा, आपको दिख जाएगा कि पालक श्रिंक हो गया है। अब उसमें आपको डालना है अपना कढ़ी का जो मिक्सचर हमने बनाया था अभी मिक्सर ग्राइंडर जार के बाद जो छान के बनाया था अब यहाँ पे आपके लिए इम्पॉर्टेंट टिप ये है कि आपको कॉन्टिन्यूसली इसको हिलाते रहना है। कब तक हिलाना है? जब तक हमारा पहला उबाल ना आ जाए। अगर हम ऐसा नहीं करेंगे तो क्या होगा? अगर हम ऐसा नहीं करेंगे ना तो आपकी कढ़ी फटी फटी बनेगी, फुटक फुटक सी बनेगी, क्योंकि जो दही होता है ना, जब वो पकता है, अगर उसे हिलाते रहोगे तो वो फटेगा नहीं, अदरवाइज़ कढ़ी हल्की सी फटी फटी बनती है। ये भी मेरी मदर इन लॉ की ट्रिक है। आप इस मेथड से अपनी कढ़ी बना के देखिएगा कभी, इतनी क्रीमी कढ़ी बनेगी ना कि आपको मज़ा आ जाएगा खाने में। अब हमने कहा था कब तक हमें उबालना है, देखिए जब तक ऐसा उबालना आ जाए, एकदम तेज़ उबाल कि आप उसमें स्पून डालेंगे तो भी वो उबल रहा होगा। अब कुछ नहीं करना, इस कढ़ी को उबलते रहने देना है। कब तक उबलते रहने देना है? 40-45 मिनट इस कढ़ी को लगते हैं पकने में। जैसे कि मैंने आपको पहले भी कहा, कढ़ी का मतलब ही यही है कढ़ना, उस दही को कढ़ाया जाता है बेसन के साथ। साइड साइड में जो इसके आ रहा है उसको स्क्रेप करते रहिएगा कॉन्स्टेंटली, क्योंकि वो बाद में एंड में ना बहुत जम जाता है, फिर वो अलग सा दिखता है, तो आपको इसको कॉन्स्टेंटली स्क्रेप करते रहना है। देखिए कितनी बढ़िया लग रही है ना, पालक के पत्ते हरे हरे, कढ़ी आपकी एकदम पीली पीली। ये कॉम्बिनेशन अपने आप में बहुत अच्छा लग रहा है और न्यूट्रिशनली भी बहुत अच्छा है। आयरन है, गट बैक्टीरिया के लिए अच्छा है, दूसरा आपकी दही से कैल्शियम है, बच्चों को भी ये बहुत पसंद आती है। बस अब जैसे ही आपकी कढ़ी इस कंसिस्टेंसी की आ जाए, आप इसको बंद कर दीजिएगा गैस को, क्योंकि कढ़ी रख कर भी ना थोड़ी सी गाढ़ी होती है, तो इस कंसिस्टेंसी पे हमें अपनी कढ़ी को रोक देना है। अब हम क्या करेंगे, कढ़ी को हम ट्रांसफ़र करेंगे एक बाउल में और एक सुंदर सा तड़का लगाएंगे, क्योंकि हरा रंग है, पीला रंग है, कमी बस एक लाल रंग की है। वो लाल रंग हम कैसे लाएंगे, हम देसी घी में एक कश्मीरी लाल मिर्च का तड़का लगाएंगे इसको सर्व करने से पहले। तो एक सुंदर से बाउल में इसको ट्रांसफ़र कर लीजिए और लीजिए अब हमारा तड़का इसमें लग गया है। देखिए तड़का लगने के बाद ये कढ़ी कितनी ब्यूटीफुल लग रही है। कश्मीरी लाल मिर्च के यूज़ से कलर बहुत ही अच्छा आता है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक शेयर करना मत भूलिएगा और ज़रूर से ज़रूर अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। Bye bye.